जोहार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने GS study with Tudu YouTube channel में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे हमारा सौरमंडल एवं विश्व भूगोल से जुड़े 25 महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो के आखिर तक बने रहिएगा और वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले पिछले वीडियो में दी हुई प्रश्न का आंसर जान लेते हैं। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने आपको प्रश्न दिया था, वो प्रश्न था, भारत में सर्वाधिक वर्षा पाने वाला स्थान है। तो दोस्तों, हमसे बताने थे वह कौन सा स्थान है जो कि भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है। तो हमारा ऑप्शन ए है बीकानेर, ऑप्शन बी है सोहरा, ऑप्शन डी है शिमला या ऑप्शन डी है मासिनराम। तो दोस्तों, इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number D Mawsynram. Mawsynram में भारत में सर्वाधिक वर्षा पाने वाला स्थान है। तो इसका सही आंसर मासिनराम होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो की शुरुआत में दोस्तों हमारा पहला प्रश्न है, विश्व ग्लोब का निर्माता कौन है? तो दोस्तों हमें बताने हैं विश्व ग्लोब के निर्माता कौन है। हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों। दोस्तों option A Martin Behaim, option B Anaximander, option C Polydorium या ऑप्शन डी हेरोडोटस। तो दोस्तों इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number A Martin Behaim. Martin Martin Behaim जो थे विश्व ग्लोब के निर्माता थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A Martin Behaim. हमारा दूसरा प्रश्न है दोस्तों, अरुण ग्रह की खोज किसने की थी? जी हाँ दोस्तों, हमें बताने जो अरुण जो ग्रह है उनकी खोज किसने की थी? Option A William Herschel, option B Johann Galle, option C Christian Huygens या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्रिश्चियन हाइगालेन जो थे उन्होंने शनि ग्रह की उपग्रह टाइटन की खोज करी थी। उन्होंने कब करी थी? तो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। हमारा ऑप्शन बी है जोहान गाले, जिन्होंने वरुण ग्रह की खोज करी थी। कौन सी ग्रह की दोस्तों? वरुण ग्रह की खोज करी थी। कब करी थी? अठारह सौ छियालीस ईस्वी में उन्होंने वरुण ग्रह की खोज करी थी। दोस्तों हमारा ऑप्शन ए बचता है, तो ऑप्शन ए में विलियम हर्शेल जो थे उन्होंने अरुण ग्रह की खोज करी थी। कौन से ग्रह की खोज की खोज करी थी दोस्तों? अरुण ग्रह की। तो उन्होंने कब करी थी? सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में उन्होंने अरुण ग्रह की खोज करी थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा option number A William Herschel. William William Herschel ने सत्रह सौ सन सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में अरुण ग्रह की खोज करी थी। हमारा तीसरा प्रश्न है दोस्तों, जीवाश्म ग्रह किसे कहा जाता है? दोस्तों हमारे जीवाश्म ग्रह हमें बताने हैं, जीवाश्म ग्रह किसे कहा जाता है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन ए चंद्रमा, ऑप्शन बी शुक्र या ऑप्शन सी मंगल या ऑप्शन डी बुध। तो दोस्तों इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number A. Option number A चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह कहा जाता है। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा चंद्रमा। दोस्तों चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह इसलिए कहा जाता है क्योंकि वहाँ पे कुछ भी सामान, जो भी चीज़ रखिएगा, जो भी वस्तु रखिएगा, वो उसी अवस्था में पाई जाती है, कोई चेंजेस नहीं होती है। तो इसलिए चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह कहा जाता है।
हमारा चौथा प्रश्न है दोस्तों, भारत का उत्तर से दक्षिण विस्तार, भारत का उत्तर से दक्षिण विस्तार कितना है? तो हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए 3214 किलोमीटर, ऑप्शन बी 2933 किलोमीटर, option C 15200 kilometre या ऑप्शन डी 5214 किलोमीटर। तो दोस्तों इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 3214 किलोमीटर। तो भारत का उत्तर से दक्षिण विस्तार कितना है दोस्तों? 3214 किलोमीटर। अगर इसमें हमारा भारत का पूर्व से पश्चिम विस्तार पूछे तो दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2933 किलोमीटर। तो भारत के पूर्व से पश्चिम विस्तार कितना है? 2033 किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण विस्तार जो है वो 3214 किलोमीटर है। तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 3214 किलोमीटर। हमारा पांचवा प्रश्न है दोस्तों, प्रतिचक्रवात की विशेषता क्या है? दोस्तों हमें बताने जो प्रतिचक्रवात है उसकी विशेषता क्या है। तो हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए तापमान में वृद्धि, ऑप्शन बी तेज पवन, ऑप्शन सी तीव्र दृष्टि या ऑप्शन डी स्वच्छ आकाश। तो दोस्तों हमें बताने इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए तापमान में वृद्धि। जो प्रतिचक्रवात है उसकी विशेषता है कि वो तापमान में वृद्धि होती है। तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तापमान में वृद्धि। हमारा छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक विनाशकारी होता है? दोस्तों हमें बताने हैं कि वो कौन सा चीज़ है जिसमें हमको सर्वाधिक विनाशकारी होता है। हमारे पास चार ऑप्शन है, option A typhoon, option B tornado या ऑप्शन सी हरिकेन या ऑप्शन डी तड़ित झंडा। तो इसका दोस्तों हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी टार्नेडो। जो टार्नेडो जो होता है वो एक तरह का भवंडर होता है जो कि गर्मी के मौसम में अधिकतर पाया जाता है और जब यह लगभग 320 किलोमीटर टू 400 किलोमीटर लगभग प्रति घंटे के हिसाब से इसकी वायु की मात्रा बढ़ती है, मतलब इतने तेज़ी से ये चलती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी टार्नेडो। हमारा सातवां प्रश्न है, समान वर्षा की मात्रा वाले स्थानों को मिलने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन रिपीट है, समान वर्षा की मात्रा वाले स्थानों को मिलने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आइसोहाइट। जी दोस्तों आइसोहाइट कहा जाता है समान वर्षा समान वर्षा की मात्रा वाले स्थानों को मिलने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? आइसोहाइट रेखा कहा जाता है दोस्तों। जी हाँ, आइसोहाइट रेखा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आइसोहाइट। दोस्तों हमारा आठवां प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। तो दोस्तों हमें बताना है कि विश्व का कौन सा वो महासागर है जो सबसे बड़ा है। ऑप्शन में है हमारा ऑप्शन ए प्रशांत महासागर, ऑप्शन बी हिंद महासागर, ऑप्शन सी आर्कटिक महासागर या ऑप्शन डी अंटार्कटिक महासागर। तो दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा, इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए प्रशांत महासागर। तो प्रशांत महासागर जो है विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। क्या दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए प्रशांत महासागर।
हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, वेसु का वेसु का सबसे गहरा गर्त, वेसु का सबसे गहरा गर्त जो मैरियाना ट्रेंच है किस महासागर में स्थित है? हमें बताने उस महासागर का नाम बताने हैं जहां मैरियाना ट्रेंच स्थित है। दोस्तों इसका हमारा हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए प्रशांत महासागर, ऑप्शन बी हिंद महासागर, ऑप्शन सी आर्कटिक महासागर या ऑप्शन डी अटलांटिक महासागर। दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रशांत महासागर में मेरियाना ट्रेंच स्थित है। तो हमारे सबसे गहरा महासागर कौन सा है दोस्तों? तो प्रशांत महासागर। तो वहीं पे सबसे गहरा गर्त जो है मेरियाना ट्रेंच प्रशांत महासागर में स्थित है। हमारा दसवां प्रश्न है दोस्तों, पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर जलमंडल विस्तार है? दोस्तों हमें बताने हमारे पृथ्वी में कितने प्रतिशत भाग पर जलमंडल है जहां जल है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए उनतीस प्रतिशत, ऑप्शन बी पैंसठ प्रतिशत, ऑप्शन सी इकहत्तर प्रतिशत या ऑप्शन डी चौहत्तर प्रतिशत। तो दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इकहत्तर प्रतिशत। हमारे पृथ्वी में जो है जलमंडल की प्रतिशत विस्तार कितना है? तो इकहत्तर प्रतिशत। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी इकहत्तर प्रतिशत। हमारा ग्यारहवां प्रश्न है दोस्तों, समुद्री जल में जो समुद्री जल होती है वहाँ पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण पाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, उस लवण का हमें नाम बताना है जिसमें जो समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। Option A magnesium chloride, option B sodium chloride, option C calcium carbonate या ऑप्शन डी पोटेशियम सल्फेट। तो दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा option number B sodium chloride. Sodium chloride जो है समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में लवण पाया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी सोडियम क्लोराइड, जिसको हम लोग बोलते हैं, इसका रासायनिक सूत्र होता है NaCl। इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है दोस्तों? NaCl, जो कि हमारे साइंस में इसको काम आता है। हमारा बारहवां प्रश्न है, ये जो पाक जल संधि है, पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? तो दोस्तों हमें बताना है जो पाक जल संधि है वो किन दो, किन, किन दो देशों को अलग करती है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए भारत एवं पाकिस्तान, ऑप्शन बी भारत एवं श्रीलंका, ऑप्शन सी भारत एवं बांग्लादेश या ऑप्शन डी भारत एवं म्यांमार। तो दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूजिंग सवाल है जो कि पाक से दिख रहा है, पाक से पाकिस्तान होगा नहीं, तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी भारत एवं श्रीलंका। ये जो पाक जल संधि है वो भारत एवं श्रीलंका को दो देशों को अलग करती है। तो दोस्तों ये जो पाक जल संधि कहाँ पे है? तमिलनाडु पे है। ये जो है तमिलनाडु पे स्थित है। तमिलनाडु और श्रीलंका के जो जाफना जिला है, जाफना जिला, जाफना जिला के बीच में बना हुआ है। श्रीलंका के जाफना जिला के बीच में बना हुआ है पाक जल संधि।
तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, भारत एवं श्रीलंका। हमारा अगला प्रश्न है, विश्व में केले का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? तो हमारे पास चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए चीन, option B Bharat, option C Pakistan, option D Bangladesh. दोस्तों इसका हमें सही आंसर देने हैं, विश्व में विश्व में सबसे ज़्यादा केला का उत्पादन कौन से देश में होता है? तो हमें केला के उत्पादन बताने हैं सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, अभी विश्व में, भारत में नहीं। इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, जो हमारा भारत है, भारत में सबसे ज़्यादा केला का उत्पादन होता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी। हमारा चौदहवां प्रश्न है, ब्राज़ील ब्राज़ील किसका प्रमुख उत्पादक है? तो हमें हमें उस उत्पादक का नाम बताना है जो कि सबसे ज़्यादा प्रमुख उत्पादक करता है ब्राज़ील। तो हमारे पास चार ऑप्शन है, option A cocoa, option B कपास, ऑप्शन सी कॉफ़ी या ऑप्शन डी तंबाकू। दोस्तों इसका हमारा राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा option number C. Option number C हमारा राइट आंसर हो जाएगा। जो ब्राज़ील जो है सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादक करता है, तो इसका हमारा right answer option number C हो जाएगा। तो ब्राज़ील जो है प्रमुख उत्पादक कौन सा है? कॉफ़ी। इसका राइट आंसर कॉफ़ी होगा। हमारा पंद्रहवां प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे पूर्व का मोती कहा जाता है? जो पूर्व के नाम से किन्हें जाना जाता है दोस्तों, उस देश का नाम हमें बताने हैं जिसे पूर्व का मोती के नाम से जाना जाता है। तो हमारे पास चार ऑप्शन हैं, option A Japan, option B Hong Kong, option C Sri Lanka या ऑप्शन डी ताइवान। तो दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा option number C Sri Lanka. Sri Lanka को पूर्व का मोती के नाम से भी जाना जाता है। इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C Sri Lanka. Question number सोलह, सात पहाड़ियों का नगर। जी हाँ दोस्तों, सात पहाड़ियों का नगर किसे कहा जाता है? तो हमारे पास चार ऑप्शन हैं, option A Rome, option B Berlin, option C Bern या ऑप्शन डी पेरिस। दोस्तों इसका हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रोम को जो है सात पहाड़ियों का नगर कहा जाता है। तो क्या हो जाएगा दोस्तों option number A Rome. Rome जो है सात पहाड़ियों का नगर भी माना जाता है। इसका हमारा right answer option number A. हमारा सत्रहवां प्रश्न है, भारत का दक्षिण दक्षिणतम हिस्सा जो इंदिरा पॉइंट इसको कहते हैं वो कहाँ स्थित है? हमें बताने भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है। तो हमारे पास चार ऑप्शन हैं, option A Kerala, option B Tamil Nadu, option C Andaman Nicobar द्वीप समूह या ऑप्शन डी लक्षद्वीप। तो दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में जो हमारा भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में स्थित है।
हमारा आठवां प्रश्न है, किस भारतीय राज्य की सीमा, किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? दोस्तों उस राज्य के नाम बताना है जो कि सर्वाधिक राज्य की सीमा को छूती है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है, option A Madhya Pradesh, option B Assam, option C Andhra Pradesh या ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उत्तर प्रदेश। जो उत्तर प्रदेश जो है अधिकतर राज्य के सीमा को छूती है। दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा option number D Uttar Pradesh. हमारा अगला प्रश्न है, भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। दोस्तों हमें उस पर्वत शिखर का नाम बताने हैं जो भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है, option A Godwin Austen, option B Kanchenjunga, option C Mount Everest, option D Nanga Parbat. तो दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा option number A Godwin Austen जो है भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। तो इसका हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Option number A Godwin Austen. हमारा बीसवां प्रश्न प्रश्न है, हीराकुंड बांध, जो हीराकुंड बांध है वो किस नदी पर स्थित है? दोस्तों हमें बताने जो हीराकुंड बांध है वो किस नदी पर स्थित है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए गंगा नदी, ऑप्शन बी गोदावरी नदी, ऑप्शन सी महानदी या ऑप्शन डी कावेरी नदी। दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी महानदी। जो हीराकुंड बांध है वो महानदी में स्थित है, जो महानदी पर बनाया गया है जो हीराकुंड बांध है। तो इसका हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Option number C Mahanadi. हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में चंदन की लकड़ी, क्या दोस्तों हमें बताने हैं भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य है। तो हमें बताने हैं चंदन की लकड़ी के लिए वह कौन सा राज्य सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। यह दोस्तों आपने पुष्पा फिल्म तो देखी होगी जहाँ पे आपको दिखा होगा चंदन की लकड़ियों का व्यापार के बारे में। तो उसी को बताने हैं भारत में चंदन की लकड़ी का प्रसिद्ध राज्य कौन सा है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है, option A Assam, option B Kerala, option C Karnataka या ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल। तो दोस्तों इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो कर्नाटक है। कर्नाटक में हमारा भारत का सबसे ज़्यादा चंदन की लकड़ी पाई जाती है, तो इसलिए इसका हमारा भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है दोस्तों? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कर्नाटका। हमारा बाईसवां प्रश्न है, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य, जो नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य है वो किस राज्य में है? तो हम बताने ऑप्शन हमारे पास चार ऑप्शन है, option A Maharashtra, option B Gujarat, option C Odisha या ऑप्शन डी राजस्थान। तो दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा option number B Gujarat. Gujarat में जो है नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य है। कहाँ है दोस्तों? गुजरात में। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गुजरात।
हमारा तेईस नंबर का प्रश्न है, काली मिट्टी काली मिट्टी का विस्तार कहाँ पाया जाता है? हमें बताने हैं काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है और कहाँ पाया जाता है। हमारे पास चार ऑप्शन है, option A Maharashtra, option B Madhya Pradesh, option C Gujarat या ऑप्शन डी ये सभी। दोस्तों हमें बताने हैं भारत के उन सभी राज्यों को जिनमें सबसे ज़्यादा काली मिट्टी पाई जाती है। तो उसमें से दोस्तों हमारे पास जो तीन राज्यों पर दी हुई हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा काली मिट्टी पाई जाती है। तो इसका हमारा सही आंसर क्या हो जाए दोस्तों, ये ऑप्शन नंबर डी, ये सभी ये सभी राज्यों में भारत की काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। हमारा चौबीसवां प्रश्न है, नवीन जलोढ़ मिट्टी, जो एक नवीन जलोढ़ मिट्टी है, मिट्टी की टाइप है, वो किस नाम से जाना जाता है? उस नाम को बताना है जो कि नवीन जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जानते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है, option A Bangar, option B Kallar, option C Khadar या ऑप्शन नंबर डी रेगुड़। दोस्तों इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी खादर। जो नवीन जलोढ़ मिट्टी को हम लोग बोलते हैं खादर के नाम से भी जानते हैं इसको, तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी खादर। हमारा आज का अंतिम प्रश्न है, भारत में सबसे कम वर्षा, सबसे कम वर्षा कौन से स्थान में पाया जाता है? वो कौन सा स्थान है जहाँ पे सबसे कम मात्रा में वर्षा होती है दोस्तों? तो हमारे पास चार ऑप्शन है, option A Kashmir, option B Bikaner, option C Leh या ऑप्शन डी जैसलमेर। दोस्तों हमें उस स्थान का नाम बताने है जहाँ सबसे कम मात्रा में वर्षा होती है हमारे भारत देश में। तो हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी लेह। लेह में जो है भारत में सबसे कम वर्षा का स्थान है जहाँ पे सबसे कम वर्षा होती है। तो दोस्तों हमने आज का 25 प्रश्न का आंसर जान लिए हैं जो कि हमारे विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, तो हमने आज कवर कर लिए हैं। तो हमारा जैसा कि हर एक वीडियो के अंत में हम आपको एक प्रश्न देते हैं जो कि आपको कमेंट बॉक्स में बताने होते हैं, उसके राइट आंसर क्या होंगे। तो आज का वीडियो का अंतिम प्रश्न है दोस्तों, छब्बीस नंबर प्रश्न है जो कि आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं कि कौन से आंसर सही होंगे। तो हमारे पास वो छब्बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से खरीफ फसल कौन सी है? जो हाँ दोस्तों हमें बताने हैं वो खरीफ फसल कौन सी है। जी हाँ दोस्तों हमें उस फसल का नाम बताने हैं। आज का अंतिम प्रश्न है जिसमें आ, हम लोग जून या जुलाई मंथ में बोते हैं और नवंबर दिसंबर में इसकी कटाई करते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो दोस्तों, इसको आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, आपको किस तरह की वीडियो चाहिए उसके बारे में भी जिक्र कीजिएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे आप इसी तरह वीडियो रोज़ पाते रहेंगे, जिसमें हम डेली अप, अप, अपडेट करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। बगल में जो घंटा है सब्सक्राइब के बगल को भी दबा दीजिएगा।